अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another video. PCB chairman Mohsin Naqvi की आज लाहौर में मीटिंग हो गई है। जितने भी pcb के डायरेक्टर्स हैं उनके साथ आज बातचीत हुई है। बातचीत में क्या क्या बातें डिस्कस हुई हैं, क्योंकि एक तरफ आप लोग देख रहे हैं कि स्टेडियम्स की अपग्रेडेशन के हवाले से जो है ना रिसेंटली काम शाम की बातें हो रही थी, कमर्शियल स्टेट वगैरह, इसके साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर डायरेक्टर हमारे नासिर हमीद और ऑपरेशन ऑफिसर जो सलमान नसीर हैं, सब बैठे हुए थे आज की मीटिंग में। तो मीटिंग में सबसे पहले मोहसिन नकवी ने तमाम डायरेक्टर से समरी वगैरह वर्क्स एंड रिजल्ट्स कलेक्ट किए कि बताओ यार क्या कुछ हो चुका है अब तक pcb में। उसके बाद से भाई जो रेवेन्यू जनरेशन है उसकी बातें हुई हैं मोहसिन नकवी की। pcb चेयरमैन की हर तरफ नज़रें लगी हुई हैं। अब रेवेन्यू जनरेशन के लिए आज की मीटिंग की है और ब्रेकिंग अपडेट के वुमेंस के लिए भी पीएसएल अब शुरू करने वाले हैं। चलो मेंस का जो लीग है वो तो शुरू है, लेकिन अब फीमेल्स के लिए ये खुशखबरी आ गई है कि आप लोग भी अब पार्टिसिपेट कर सकते हैं पीएसएल।
तो हर आए दिन अब नई अपडेट निकल के सामने आ जाती हैं। अब देखें वुमेंस के लिए पीएसएल की तरफ फोकस करें, या तो स्टेडियम्स की अपग्रेडेशन champions trophy के लिए करें, या तो pcb का जो हेडक्वार्टर है वो स्टेडियम से बाहर करे या म्यूजियम को करे। बहुत सी चीज़ें हैं जो कि मोहसिन नकवी साहब को करना है। स्टेडियम्स हमारे वैसे के वैसे पड़े हुए हैं दस सालों से, उन पर कोई ध्यान ही नहीं है और नई नई चीज़ें इनोवेट करने पर लगे हुए हैं ये सब। हाँ, एक चीज़ हो सकता है कि कम अज़ कम स्टेडियम्स आपके हाउसफुल नजर आएंगे अगर वुमेंस के लिए पीएसएल का कोई इस तरह से सिस्टम होता है।
खैर कोई नहीं, कम अज़ कम हमारी जो ख़वातीन हैं उनकी तरफ भी थोड़ा सा सोचा गया है मोहसिन नकवी की तरफ से आज की इस मीटिंग में। और तो और अगर ये सब कुछ करना है मोहसिन नकवी को तो इसके लिए पैसा चाहिए। अगर आपका पैसा होगा तो ये सारे के सारे ख्वाब आपके पूरे हो सकते हैं। इन तीन स्टेडियम्स का तो कहा जा रहा है मोहसिन नकवी की तरफ से, लेकिन जो बाकी के स्टेडियम्स हैं उनका क्या होगा? जिस तरह से फैसलाबाद का इकबाल स्टेडियम है, आपका मुल्तान स्टेडियम है, वो उनकी तरफ भी थोड़ा सा जो है ना सोच लेना चाहिए, क्योंकि पेशावर में भी एक स्टेडियम है कोई बेचारा सा, इनकी तरफ भी थोड़ा सा तवज्जो दे दे, कुछ ना कुछ करके कोलैब शोलैब करके जो है ना आप केपी गवर्नमेंट के साथ आके इस पर थोड़ा सा ध्यान दे दे। इस स्टेडियम को भी आप इंक्लूड कर सकते हैं champions trophy के लिए।
जो मार्केटिंग एंड कमर्शियल डायरेक्टर्स हैं इनको भी काम सौंप दिया है कि जैसे तैसे करके भी आप लोगों ने रेवेन्यू को बेहतर बनाना है हमारे pcb के। तो ये ख़ास कर बातें हुई हैं, ये तीन चार बातें हैं। लेकिन आप लोग पूछते हैं कि काम कब शुरू होगा, जो nationalstadiumkarachi को अपग्रेड करने के हवाले से बात हुई है। तो काम के हवाले से कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट तो अभी फ़िलहाल हुई नहीं है। आजकल मीटिंग्स बहुत ज़्यादा चल रही हैं, बहुत सी चीज़ों को मोहसिन नकवी देख रहे हैं, सिर्फ अपग्रेडेशन नहीं है, इन सब चीज़ों को जैसे ही सेटल कर देते हैं तो फिर डेट भी अनाउंस कर देंगे कि इस डेट को भाई हम अपना जो मशीनरी है और वर्कर्स हैं वो लगा देंगे काम पे। लेकिन आप लोगों ने एक चीज़ बीच में शामिल की है कि क्या ये वाकई में अपग्रेड करेंगे या नहीं, ऐवी हवा में बातें कर दी हैं, कोई स्कैम शैम कर रहे हैं पैसा शैसा लूटने के लिए, या वाकई में ये काम करेंगे। देखिए यार, जिस तरह से नेस्पाक की टीम आई थी, जीएम नेस्पाक और साथ जो pcb infrastructure director Nasir Hameed, Mohsin Naqvi, इन सबको जो है ना प्रेजेंटेशन दी थी नेस्पाक ने कि कुछ इस तरह से आपका थ्री डी डिज़ाइन में ये तीनों स्टेडियम्स रेडी हो जाएंगे।
तो ये एमी जो है ना हवाई बातें नहीं हैं, वाकई में काम शुरू होगा। तो ये चीज़ आप लोग दिल से निकाल दें कि ये बस सिर्फ हमको खुश करने के लिए इस तरह से की है, बाद में पैसा शैसा लूट लेंगे। मोहसिन नकवी मल्टीपल चीज़ों पे इस वक्त लगे हुए हैं, रेवेन्यू भी इसको जनरेट करना है, वुमेंस के लिए पी एस एल भी लाना है, साथ साथ जो स्टेडियम्स हैं उनको भी अपग्रेड करना है, और वो भी champions trophy से पहले पहले। तो ये कम टाइम में इतना सब कुछ होना, इस चीज़ों को देख के फिर लोग कहते हैं कि ये सब कुछ हैवी लगे हुए हैं, कोई काम शाम नहीं होगा। तो खैर अब डायरेक्टली काम भी नहीं शुरू कर सकते कि भाई आज से ही वर्कर्स को लगा दे कि भाई शुरू हो जाओ, क्योंकि पैसों को भी मैनेज करना पड़ता है। जो जो इक्विपमेंट्स और जो जो चीज़ें ये लोग लेकर आते हैं वो किस तरह से मैनेज करेंगे, बजट के हिसाब से ये सब कुछ करना होता है।
तो अब इंतज़ार करते हैं और देखते हैं कि काम ये लोग कब शुरू करते हैं।
मैंने सुना है कि रोशनियों का शहर कराची नाइट टाइम cricket में बड़ा मशहूर है कि वहाँ पे नाइट टूर्नामेंट्स काफ़ी ज़्यादा होती हैं। तो रमज़ान में नाइट टूर्नामेंट्स का तो मानना पड़ेगा आपको, कराची में किसी भी शहर में आपको इतने शायकीन नहीं नज़र आएंगे जो कि रात के टाइम निकले होंगे, अपना टूर्नामेंट शूर्नामेंट खेल रहे होंगे। यहाँ तक कि जो वुमेंस हैं वो भी शुरू हो गए हैं, वुमेंस में जुनून आ गया है cricket का। ये कराची में कोई खेलो cricket नाम की एक एसोसिएशन है जिसमें वुमेंस नाइट cricket टूर्नामेंट का आगाज़ हुआ है और काफ़ी वुमेंस ने पार्टिसिपेट करने के लिए अप्लाई किया था। तो ये तो और भी अच्छी बात है कि लड़कों के बनिस्बत अब फीमेल्स भी cricket में दिलचस्पी लेना शुरू कर दिया है, क्योंकि हमारे यहाँ तो ज़्यादातर मैंने ये देखा है पाकिस्तान में कि जो रमज़ान होता है उसमें फिर नाइट टाइम या तो लगे होते हैं किचन में बर्तन धो रहे होते हैं, या तो कुकिंग शुकिंग कर रहे होते हैं, या तो किसी कमरे के कोनों में बैठ के लूडो में एक दूसरे की गोटियाँ पुगा रहे होते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो लड़कों की बात अगर मैं करूँ तो आउटडोर अब cricket बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है कराची में, क्योंकि जिस तरह से चोर और डाकू लुटेरे अपने लगे हुए काम कर रहे हैं रमज़ान में, मोबाइल शोबाइल जो है ना ये छीन लेते हैं। बाहर रोडों पे cricket खेलने का अपना ही मज़ा हुआ करता था रमज़ान में, लेकिन अब वो कम हो चुका है, लोग चले गए हैं इंडोर। इंडोर वहाँ पे लोगों ने अपने प्राइवेट एरियाज़ में जो है ना कारपेट ग्रास बिछाया होता है, वहाँ पे पिचेस लगा के बस टूर्नामेंट्स कराते हैं और अच्छे खासे पैसे भी छाप रहे होते हैं जितने भी मालिकान होते हैं टूर्नामेंट्स के। तो इस तरह से कुछ सीन कराची में चल रहा है आजकल के हालात में, जिसको आप लोग मैडी कहते हैं उसकी अब रिटायरमेंट की वापसी की बातें भी चल रही हैं। जिस तरह से पी एस एल में वो फाइनल जीत गए हैं और टाइटल अपने नाम किया है, तो इमाद वसीम चाहे डग आउट में बैठ के कशमश मार रहा हो, लेकिन सबकी नज़रें दोबारा से आ जाती हैं फिर से उसी के बाद से। इससे पहले नवंबर में इसने रिटायरमेंट का ऐलान किया था इंटरनेशनल cricket से। वो कहते हैं ना कि पी रहा है इमाद वसीम लेकिन झूम रहा है pcb। तो दोबारा से अब रिटायरमेंट की ऐलान की बातें हो रही हैं। चीफ सेलेक्टर वहाब रियाज के साथ बातचीत की है रिटायरमेंट को लेके, और जो आने वाला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है उस हवाले से भाई उसने प्लान तलब किया है। इमाद वसीम ने कहा है कि भाई मुझे फिर जब तक ये लोग मुझे नहीं बताएंगे, ये लोग मुझे नहीं इनवाइट करेंगे तो मैं नहीं आऊँगा, और अच्छा खासा इन लोगों ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट भी मुझे देना है तभी मैं आऊँगा। क्योंकि आपको पता है कि इमाद वसीम जिस वजह से रिटायरमेंट के लिए गए थे वो यही लीग्स और एन ओ सी का कोई इशू इस तरह से बना था, उस वजह से गए थे। तो ये बातें हुई हैं आपस में। और खैर इमाद वसीम आए या ना आए, लेकिन हमारे जो बाबर आजम है, बॉबी द किंग, माशाल्लाह से भाई रमज़ान में जो है उम्रा कर लिया है। रमज़ान में यकीन करें कि उम्रे की जो सआदत है ना, इसका अपना ही कोई मज़ा होता है। सिर्फ बाबर आजम नहीं है, नसीम शाह, साथ साथ इफ्तिखार अहमद, इमामुल हक, ये सब इकट्ठे मिलकर गए थे, उम्रा की सआदत हासिल की है। भाई बॉबी भाई ने तो कमाल कर दिया है। मेरे समेत आप सब लोगों को अल्लाह करे कि उम्रे की सआदत दे, ताकि हम भी दुनिया की खूबसूरत तरीन जगह पर चले जाएँ। खैर यार, ज़्यादातर नज़रें तो अब स्टेडियम्स की तरफ ही है ज़्यादातर, और मीटिंग्स भी हो रही है धड़ाधड़, लगातार डेली मीटिंग्स हो रही हैं। इंशाल्लाह आपको बताऊंगा अंदर की बातें। लेकिन मुझे एक चीज़ का डर लग रहा है कि जो इंडिया ने फिर आना होगा यहाँ पाकिस्तान में, तो वो अलग से फिर इशू बन जाएगा। पता नहीं कि मोहसिन नकवी फिर क्या कर पाएंगे। इससे पहले नजम सेठी के साथ काफ़ी जो है ना तू तू मैं मैं हुई थी जो BCCI। खैर ये तो बात की बातें हैं, फिर देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं होता। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। वीडियो को लाइक कर लें और अपना ख्याल रखिएगा अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।